आज आपके लिए लेके आए हैं Class - 9th के लिए chapter lines and angles. Okay, ये बेसिक चैप्टर अगर मैं बात करूँ, this is the basic chapters. ये क्या है? बेसिक चैप्टर्स है किसके लिए? ज्योमेट्री का। अगर आप ज्योमेट्री में थोड़ा सा अपना लर्निंग स्ट्रांग करना चाहते हैं तो ये पूरे जो सीरीज होंगे लाइंस और angles का, उसको पूरे देखना है आराम से, ठीक है। तो ज्योमेट्री स्टार्ट कहाँ से हुई? सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि ज्योमेट्री जो हम लोगों ने क्लास 6 से पढ़ना शुरू करा था, ठीक है। तो ज्योमेट्री की स्टार्ट होती है कहाँ से? ज्योमेट्री की स्टार्ट होती है पॉइंट से। कहाँ से स्टार्ट होता है? इसको बोलते हैं हम लोग पॉइंट। तो ज्योमेट्री स्टार्ट होता है कहाँ से? पॉइंट से, ठीक है। अगर हम पॉइंट की बात करें तो सिंपली क्या है ये? ये डॉट मेड बाय पेन और पेंसिल। आप अपने पेन और पेंसिल से जो भी डॉट बनाते हो ना, वो डॉट जो हो जाता है वो क्या होता है? पॉइंट होता है। जैसे अगर मैं यहाँ पे एक पॉइंट बना दिया, मान के चलो ये पॉइंट बना दिया और इसका नाम हमने क्या लिख लिया, इस पॉइंट हमने ले लिया ए, पॉइंट हो गया ए, एक पॉइंट हमने बना लिया बी, एक पॉइंट हमने बना लिया सी, तो ये तीन पॉइंट हो गए। एक और पॉइंट बना लो, चलो अच्छा लगता है, तो ये बना लिया हमने डी, ये हमारे पॉइंट हो गए, ठीक है। अब जरा देखो, जब हमारे पास पॉइंट आता है और जब भी पॉइंट को अगर हम लोग कर देते हैं तो हमारा बन जाता है क्या चीज? लाइन, ठीक है। तो लाइन क्या हो गया? Line is nothing but this is the collection of points. और जितने भी पॉइंट्स होते हैं, ठीक है, वो सब लाइन पे होते हैं, वो सभी हम लोग बोलते हैं कौन सा पॉइंट? कॉलिनियर पॉइंट्स। क्या बोलते हैं? अगर थ्री और मोर पॉइंट लगा, अब यहाँ पे बात कर लो, अगर थ्री और मोर पॉइंट्स कहाँ पे है? एक ही लाइन पे, ये कॉलिनियर पॉइंट्स हो गया, यानी ए बी सी डी, ये कौन सा पॉइंट हो गया? ये आपका हो गया लीनियर पॉइंट, को लीनियर पॉइंट्स, ठीक है।
अब मैं बात करूं कि दो से ज्यादा पॉइंट होगा तभी तो कॉलिनियर पॉइंट्स बोलेंगे, और अगर लाइन है पॉइंट्स, ठीक है, अगर points not lying on line, अगर ये लाइन पे नहीं है ना, तो इसको बोलते हैं हम लोग नॉन कॉलिनियर। क्या बोलते हैं? नॉन कॉलिनियर। अब मैं बता, नॉन कॉलिनियर है तो क्या बनाएगा, देखो एक पॉइंट हमने ए ले लिया, एक पॉइंट हमने ले लिया ए, एक पॉइंट हमने ले लिया बी और एक पॉइंट ले लिया हमने सी। अब ये तीनों पॉइंट को अगर मैं मिला दूं तो अपने को क्या बन जाएगा, एक ट्रायंगल बन जाएगा। हमने कितने पॉइंट ले लिए, तीन पॉइंट। तो अगर नॉन कॉलिनियर पॉइंट्स है तो ट्रायंगल बन सकता है। अगर चार नॉन कॉलिनियर पॉइंट्स अगर लेते हो आप, मान के चलो एक और फोर्थ नॉन कॉलिनियर पॉइंट अगर मैं ले लूँ आपके लिए, यहाँ पे एक पॉइंट ले लिया हमने डी। अब इस सबको अगर मिलाते हो पॉइंट को तो क्या बन जाएगा, क्वाड्रिलेटरल। तो नॉन कॉलिनियर पॉइंट से क्या बना देंगे हम लोग, सबसे पहला अगर बनाएंगे नॉन कॉलिनियर पॉइंट से तो क्या बनेगा, सबसे पहला बनेगा ट्रायंगल, है ना। फिर आप क्या बना सकते हो, अब आप बना सकते हो क्वाड्रिलेटरल। तो आपको लग रहा होगा सर नॉन कॉलिनियर पॉइंट से क्या बोल ट्रायंगल और क्वाड्रिलेटरल ही बनेगा, नहीं भाई, अगर हम सर्कल का बात करें तो इस सर्कल में भी ढेर सारा पॉइंट्स होता है जो नॉन कॉलिनियर पॉइंट्स होते हैं। सर्कल भी क्या है, ये सर्कल का क्या हो गया, सेंटर हो गया, ये सर्कल का हो गया रेडियस हो गया, और यहाँ से यहाँ तक जो पॉइंट जाएगा सर्कल का वो हो गया डायमीटर। तो सर्कल भी क्या हो गया, अगर बात करें सर्कल का, ये भी sets of non collinear points, sets of non collinear point. तो नॉन कॉलिनियर पॉइंट्स के बारे में भी आपने देखा। अगर कॉलिनियर पॉइंट होगा तो ये तो पता चल गया इस कहाँ पे होगा, केवल लाइन के ऊपर होगा। अब बात करें कि लाइन बनाने के लिए आपको मिनिमम कितने पॉइंट चाहिए, तो आपको मिनिमम चाहिए, आपको ये याद रखिएगा, मिनिमम जो पॉइंट चाहिए वो पॉइंट चाहिए आपको टू। कितने पॉइंट चाहिए, दो। जैसे एक पॉइंट ले लिया ए और एक पॉइंट ले लिया बी, तो यहाँ से हम लोग एक लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, है ना। तो लाइन को तो आप दोनों साइड बढ़ा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं कि नहीं बढ़ा सकते, ठीक है। अब यहाँ से बात करें, अगर इस लाइन में से हमने एक छोटा सा टुकड़ा कट कर लिया, ये टुकड़ा कट कर लिया P और Q, तो यहाँ पे ये हमारा एक आ गया टुकड़ा, यू नो पार्ट हो गया P और Q। तो सबसे पहला ज्योमेट्री का शेप जो आएगा वो क्या होगा, पॉइंट। अब पॉइंट के बाद ना तो लेंथ होगा ना तो ब्रेथ होगा, किसी टाइप का कोई डायमेंशंस नहीं होता है।
ठीक है, लेकिन लाइन के पास क्या होता है, line can be extended both side infinitely, दोनों साइड इसको जहां तक बढ़ाना बढ़ा दो, लेकिन अगर उस लाइन में से एक छोटा सा टुकड़ा काट लेते हो, पार्ट्स काट लेते हो, ठीक है, और वो जो पार्ट्स होता है ना उसका फिक्स लेंथ होता है, क्या हो जाता है, फिक्स लेंथ हो जाता है। और ये जो फिक्स लेंथ आपको दिख रहा है ना, ये फिक्स लेंथ को हम लोग क्या बोलते हैं, लाइन सेगमेंट। तो लाइन सेगमेंट कहां से आया भाई, ये लाइन सेगमेंट जो आया वो आ गया लाइन में से। अब बात करते हैं कि पॉइंट से क्या बना, लाइन, लाइन में से क्या कट किया हम लोगों ने, लाइन सेगमेंट। अब लाइन सेगमेंट को अगर एक साइड बढ़ाओ तो क्या होगा, ठीक है, अगर लाइन सेगमेंट को अगर हम एक साइड बढ़ाते हैं तो क्या होगा। अब बात करते हैं हम लोग किसका, रे का। अब आपके पास क्या आ गया भाई, अब आपके पास है, अब आपके पास ये हो गया लाइन सेगमेंट P और Q। अब इस लाइन सेगमेंट को अगर आप एक साइड बढ़ा दो तो क्या होगा, क्योंकि लाइन सेगमेंट से, लाइन सेगमेंट कहां से आया है, लाइन सेगमेंट आया है लाइन से, तो फिर से तो उसको लाइन बना ही सकते हैं। अब जो ये दिख रहा है जो कहां तक बढ़ गया भाई, ये बढ़ गया आपको S तक, तो ये हो गया रे। ठीक है, तो रे क्या हो गया, रे जो होता है एक पार्ट होता है लाइन का जिसका केवल एक एंड पॉइंट होता है, यानी एक ये हो गया एंड पॉइंट, क्या हो गया इसका, ये हो गया एंड पॉइंट, यानी एक एंड पॉइंट होगा और दूसरे पॉइंट को आप आसानी से बढ़ा सकते हो। ठीक है, अब ऐसा अगर हमने दो रे ले लिया, एक रे देखो ले लिया हमने, इसका नाम रखा O और ये हो गया इसका नाम A, और इसी O से कॉमन पॉइंट से अगर दो रे ले लिया B, तो ये बन जाएगा एंगल। ठीक है, अब क्या होगा भाई, अगर कोई रेज, अगर मैं बात करूं तो क्या होगा, two rays having, two rays having common end point, अगर दो रे का अगर एंड पॉइंट क्या है, कॉमन है, तो उसको हम लोग क्या बना देंगे, वो वो बना लेगा आपको angles. क्या बना लेगा वो, एंगल बना लेगा। कंफर्म। तो एंगल बनाने के लिए कितना रे चाहिए भाई, दो रे चाहिए। ठीक है, एक और एंगल बनाना है तो बना के देख लो। अब हम लोग देखते हैं कितने तरह के एंगल होते हैं। Okay, let us see what are the different type of angles. अब हम लोग अगर angles की बात करें तो हमारे पास जो angles है वो अलग-अलग तरह के हैं। जैसे अगर कोई एंगल है जिसका मेजर जीरो से लेके कितने डिग्री तक है, 90 डिग्री तक। तो अगर मैं बात करूं यहाँ से लेके यहाँ तक, ये पूरा कितने डिग्री का एंगल हो गया भाई? ये जो एंगल बन गया, ये मैं बात कर लूँ ए, ये ओ और ये बी, ये हो गया राइट एंगल। ये कौन सा एंगल हो गया? ये हो गया आपको राइट angles. अब इस राइट angles को थोड़ा सा टर्न कर दे हम लोग, ऐसे ले ले। अब आपको लग रहा है ना कि राइट एंगल से कटा हुआ पार्ट है, है ना। अब इसको हमने मान लिया क्या चीज, सी, है ना। अब यहां से हम कट कर दिए थे, चलो यहां से अगर हम कट कर दिए और यहां पर एक नाम लिख दिए सी, तो ये जो angles आप देख रहे हो ना सी ओ बी, ये हो गया कौन सा एंगल, ये एक्यूट एंगल हो गया, क्योंकि इसकी वैल्यू जो होती है वो कितना होता है, जीरो से लेके 90 के बीच में होता है। तो राइट एंगल समझ में आ गया, एक्यूट एंगल समझ में आ गया। अब चलो 90 डिग्री को थोड़ा करते हैं बड़ा। क्या करते हैं, 90 डिग्री को थोड़ा करते हैं बड़ा, इसको बढ़ा लेते हैं, इधर एक पॉइंट हमने बढ़ा लिया डी। अब ये 90 से बड़ा हो गया कि नहीं। अब यहां अगर बात कर ले, यहां पे आपका एंगल आ गया ये वाला डी, ये हो गया ओ और ये हो गया बी। ये आप देख रहे हो इसकी मेजर जो है, इस थीटा की मेजर जो है वो मोर देन कितना डिग्री है, 90 डिग्री है। तो ये आपका हो जाएगा कौन सा, ऑब्ट्यूज एंगल। समझ में आ गया ऑब्ट्यूज एंगल क्या होता है। अब अगर इसी एंगल को और थोड़ा बढ़ा दे, चलो इधर और सीधा इसको बढ़ा दे बढ़ा दे बढ़ा दे, तो ये बन गया आपका ई, ठीक है। अब ई जो बन जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे ई, यहाँ पे ओ और यहाँ पे बी। तो ये जो एंगल यहाँ पे बन गया वो कितने डिग्री का बन गया, यहाँ पे बन गया आपको 180 डिग्री का। तो ये हो गया कौन सा एंगल, स्ट्रेट एंगल हो गया। अब इसको और थोड़ा बढ़ा दो, और थोड़ा बढ़ा दो तो ऐसे हो जाएगा, इसको कर दो एफ। तो यहां से यहां तक का जो एंगल बना है ना, दैट इज रिफ्लेक्स. इसको क्या बोलेंगे हम लोग, रिफ्लेक्स एंगल। अब रिफ्लेक्स एंगल कितना होगा, रिफ्लेक्स एंगल की वैल्यू 180 से ज्यादा होगा लेकिन 360 से कम होगा। और इस पॉइंट की बात अगर करें, इस पॉइंट के चारों ओर अगर कोई एंगल बनता है तो ये बन जाता है कितने डिग्री का, 360 डिग्री का। इसको हम लोग बोलते हैं कौन सा एंगल, कंप्लीट एंगल। तो कंप्लीट एंगल कितने डिग्री का बना, जो कंप्लीट एंगल बन गया वो 300। ये बेसिक ज्योमेट्रिकल पार्ट्स हैं जो आपको जानना है। अब यहां पर बात आ रही है क्या भाई, एक एंगल की बात आ रही है, सिंगल एंगल की। अब हम लोग बात करते हैं पेयर्स ऑफ angles, दो एंगल की बात करो। चलो यहां पर एक एंगल हमने बना दिया ऐसा P और Q, एक एंगल हमने ले लिया यहाँ पे, ठीक है, और एक और एंगल बना लिया, ठीक है, S, T और U। अब ये दो एंगल की बात करें, एंगल 2 और एंगल 1, अगर यहाँ पे इस दोनों एंगल का वैल्यू अगर कितना आ जाता है 90 डिग्री, तो इसको बोलेंगे कंप्लीमेंट्री। और अगर एंगल 1 और एंगल 2 की वैल्यू हो जाती कितना 180, तो इसको क्या बोलेंगे हम लोग, सप्लीमेंट्री एंगल। तो कंप्लीमेंट्री और सप्लीमेंट्री दो एंगल को जोड़ने से होगा, सिंगल एंगल के जोड़ने या घटाने से नहीं होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देख लेते हैं हम लोग किसके बारे में, एडजेसेंट एंगल के बारे में। कौन सा एंगल, एडजेसेंट एंगल। अब एडजेसेंट एंगल का मतलब ही होता है उसमें क्या होता है, कॉमन वर्टेक्स। क्या आना चाहिए, कॉमन वर्टेक्स और एक कॉमन आर्म, दो चीज होना चाहिए। जैसे यहां पे देख लो, इसमें अगर हम लोग बात करें तो बीच यहाँ पे angle A O, angle A B और D and angle C B and D, है ना, हैव कॉमन वर्टेक्स। कौन सा, ये कॉमन वर्टेक्स हो गया, क्या चीज, बी, है ना, हैव कॉमन आर्म। कौन सा हो गया भाई, ये कॉमन आर्म्स हो गया, ये, ये हो गया कॉमन आर्म्स, ये दोनों में कॉमन है, तो ये हो गया आपका कौन सा, बी डी। तो अगर कॉमन आर्म्स आता है तो ये एंगल, अगर इसको एंगल 1 मान ले और इसको एंगल 2 मान ले, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एंगल 1 एंड एंगल 2 आर कौन सा एंगल, एडजेसेंट एंगल। तो एडजेसेंट एंगल, एंगल बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक तो कॉमन वर्टेक्स होना चाहिए और दोनों एंगल का एक आर्म। चलो एक और बता देते बना के, जैसे एक यहां से यहां तक हमने बनाया, ये बना दिया हमने पी ओ क्यू, एक एंगल हो गया, ठीक है। अब यहीं से एक और स्टार्ट कर लो, आर। ये बात करें एंगल 1 और ये बात करें एंगल 2, ये एंगल 1 और एंगल 2, इसमें ये कॉमन है, ये क्या हो गया, कॉमन है, एक आर्म कॉमन है, इसलिए एंगल यहाँ पे कौन सा, पी ओ क्यू, कौन सा यहाँ पे angle P O Q and angle P O R, R कौन सा एंगल हो जाएगा, एडजेसेंट Angles. कंफर्म हो गया। अब यहां पे बात करो, हमें ऐसा एडजेसेंट एंगल बनाना है जिसका नॉन कॉमन आर्म, देखो यहां पे जिसका नॉन कॉमन आर्म जो होना चाहिए, ठीक है, वो स्ट्रेट लाइन हो। नॉन कॉमन आर्म क्या होना चाहिए, स्ट्रेट लाइन अगर बना दे। Linear Pair Angles कब बोलेंगे, जब नॉन कॉमन आर्म जो होगा ना, नन आर्म्स ऑफ कौन सा एंगल, एडजेसेंट एंगल क्या बना देगा, फॉर्म अ लाइन, वो लाइन बना देगा, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पे अगर मैं ऐसा बात कर लूं इसका, ऐसे ऐसे, ये मान के चलो ए, ये हो गया बी, ये हो गया डी और ये हो गया सी। लेकिन जब हमने इसको प्रोड्यूस करा तो पता चला कि ये फिगर अगर ऐसा बन जाए, ये सिर्फ होगा एडजेसेंट, इसको क्या बोलेंगे, सिर्फ एडजेसेंट Angles. लेकिन ये एंगल्स जो कहला लेगा वो क्या कहलाएगा, इसको बोलेंगे हम लोग लीनियर पेयर। क्यों बोलेंगे लीनियर पेयर, क्योंकि ये दोनों जो एंगल है, एंगल 1 और एंगल 2, इसमें ये कॉमन आर्म हो गया, ये जो नॉन कॉमन आर्म है ये दोनों क्या बना लिया है, straight line, form a line. यानी कि यहां पर एंगल 1 और एंगल 2 को जोड़ने से कितने डिग्री का होगा, 180 डिग्री का होगा। कंफर्म। तो लीनियर पेयर्स ऑफ एंगल कब बोलेंगे, जब नॉन कॉमन आर्म जो होगा, क्या नॉन कॉमन आर्म क्या बनाएगा, वो एक लाइन बनाएगा। याद रहेगा कंफर्म। एडजेसेंट एंगल का जो नॉन कॉमन आर्म है वो क्या बनाना चाहिए, एक लाइन बनाना चाहिए। चलो नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। अब देखो सबसे पहला हमारे पास जो Axiom आ गया है वो क्या है कि अगर एक रे कहाँ पे खड़ा है, एक लाइन पे खड़ा है, ठीक है। मान के चलो एक रे ए ले लिया हमने लाइन, ठीक है, एल, इस पे एक रे खड़ा कर दिया हमने पी, ठीक है। तो ये जो यहाँ पे देख रहे हो ना, ये जो एंगल बना this one and this one, ये जो दोनों एंगल बनेगा, मान के चलो एंगल वन और एंगल टू, तो इसकी वैल्यू जो हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, 180 degree. And this is the axiom. और Axiom का मतलब क्या होता है, ऐसा स्टेटमेंट जिसको हमको प्रूव करने की जरूरत नहीं है। अब जस्ट इसका अपोजिट है, जस्ट इसका अपोजिट कि अगर कोई एंगल है, जैसे मान के चलो कि angle A O D and angle B O D are adjacent angle, ठीक है, क्या है, एडजेसेंट एंगल है। अब यहां पे देख लो नन कॉमन कौन सा है, नन कॉमन आर्म हो जाएगा इसमें। देखो ओडी यहां भी मैच कर रहा है, ओडी यहां भी मैच कर रहा है, तो क्या बच गया, बी ओ और ए ओ। अब यहां पे A O and B O form क्या करेगा, एक लाइन बना लेगा। क्या बना लेगा, एक लाइन। जरा देखो हम लोग बता देते हैं इसको, है ना। ये हो गया आपका पॉइंट डी, ये हो गया ओ, ये हो गया ए और ये हो गया बी, है ना। यानी यहां पे कह रहा था कि इस दोनों का वैल्यू है ना, if angle A O D plus angle B O D का वैल्यू कितना डिग्री होगा, 180 डिग्री। अगर ऐसा होता है तो क्या बना लेगा ये, याद रखना उस केस में हम ये बोलेंगे कि वो क्या बनाएगा, वो एक लाइन का फॉर्मेशन कर लेगा। कंफर्म है? यानी यहां पे बात करें ये एंगल वन और ये एंगल टू, ये क्या बना लेगा, ये यानी ए ओ एन, यहाँ पे नन कॉमन आर्म हमने क्या रखा था, यहाँ पे नन कॉमन आर्म हमने लिखा ए ओ और ओ बी, तो ए ओ एन ओ बी क्या बना लेगा, ए ओ और ओ बी क्या बना लिया, एक लाइन बना लिया। और लाइन का वैल्यू कितना डिग्री का होता है, 180 डिग्री का होता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, याद रखना, इस दोनों को हम लोग बोलते हैं Linear Pair Axiom. तो Linear Pair Axiom कंफर्म हो गया सब लोग को। Axiom का मतलब ही है इसको आपको प्रूफ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब चलिए हम लोग एक Theorem देख लेते हैं आज का। ये Theorem क्या है, ये Theorem है इफ टू लाइंस, तो यहाँ पे हमने टू लाइंस कौन कौन सा ले लिया, टू लाइंस हम लोगों ने ले लिया है two lines P Q and R S, ठीक है, कहाँ पे करता है इंटरसेक्ट? इंटरसेक्ट एट ओ। कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है वो? ओ पे इंटरसेक्ट कर रहा है, ठीक है। अब अगर हम लोग देख ले, अगर ओ पे इंटरसेक्ट कर रहा है तो अब हमारे पास क्या क्या आ जाता है देख लो। यहाँ पे उस फिगर को मैं थोड़ा ब्रेक कर देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे बात करो, ये हो गया लाइन आपका, तो आपको क्या शो करना है, ये जो एंगल 1 है ये एंगल 2 के इक्वल होना चाहिए, और ये जो एंगल 3 है वो एंगल 4 के इक्वल होना चाहिए। तो क्या शो करना है आपको, एंगल 1 किसके इक्वल होना चाहिए, एंगल 2 का, और एंगल 3 होना चाहिए एंगल 4 का। तो ये हो गया वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है। अब चलो यहाँ पे लाइन ले लेते हैं हम लोग आर एस, और आर एस पे इसको खड़ा करा देते हैं सबसे पहले, किसको, ओपी को। चलो ओपी को हमने खड़ा कर दिया, यहाँ पे एक बना कि नहीं बना, ये एंगल कौन सा है, ये हमारा बन गया एंगल, ये है एंगल 3 और ये है एंगल 1। अब इसका मतलब क्या है, यहाँ पे अगर हम बात करें तो क्या है, ओपी कहाँ पे खड़ा है, OP stands on R S, R S line पे खड़ा है ना। अगर लाइन पे खड़ा होगा तो एंगल 3 और एंगल 1 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 180 डिग्री, है ना। चलो अब एक और खड़ा कर देते हैं। अब खड़ा करा देते हैं किसको, ये वाला लाइन को, ठीक है, किसको, चलो आर ओ, ठीक है। इसका अगर, अगर लिखना है आपको तो ऐसे लिख लो, ओ से पी की ओर जा रहा था, यहाँ ओ से आर की ओर जा रहा है। आर ओ कहाँ पे खड़ा है भाई, स्टैंड्स ऑन पी क्यू। चलो फोटो बना देते हैं, ऐसे हमने बना दिया इसको, और इस पे किसको खड़ा करा दिया हमने, आर को। ये हो गया कौन सा, क्यू, और ये हो गया पी। अब देख लो यहाँ पे ये एंगल बना कौन सा, ये एंगल हो गया एंगल 3 और ये हो गया एंगल 2। अब इसका मतलब यहाँ पे एंगल 3 और एंगल 2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 180 डिग्री। इसको मान लो एक्सप्रेशन फर्स्ट और इसको मान लो एक्सप्रेशन सेकंड। अब ये दोनों एक्सप्रेशन को मिला के देखो तो दोनों एक्सप्रेशन में क्या मिल रहा था, दोनों एक्सप्रेशन में हमें मिल रहा था एंगल 3, तो एंगल 3 तो इक्वली इक्वल है और 180 डिग्री भी दोनों में मैच कर रहा है, है ना। इसका मतलब क्या हो गया कि अगर हम लोग देखेंगे फ्रॉम 1 एंड सेकंड तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा एंगल 1 is equal to angle 2।
तो पहला प्रूव हो गया। ऐसे ही अगर हम लोग बात करें भाई तो सिमिलरली हम लोग प्रूव कर सकते हैं क्या चीज, अगर वन बराबर टू होगा तो एंगल थ्री बराबर हो जाएगा एंगल फोर। तो ये हमारा थ्योरम प्रूव हो गया। क्या, if two line intersect each other vertically opposite angles are equal. ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग एग्जांपल देख लो फटाफट, किसकी वैल्यू दी गई है यहाँ पर देख लो, P O R, P O R इसका वैल्यू दिया गया फाइव एक्स और R O Q, R O Q का वैल्यू दिया गया सेवन एक्स। अब चलो फटाफट मैं बता दूं इसको सॉल्व करने का मेथोलॉजी। अब आपको पता है कि यहाँ पे फाइव एक्स और सेवन एक्स क्या हो जाएगा, इसकी वैल्यू हमने क्या मान लिया, इसकी वैल्यू मान लिया हमने फाइव एक्स, इसकी वैल्यू मान लिया हम लोगों ने क्या चीज, सेवन एक्स। तो यहाँ पे हो जाएगा five x plus seven x is equal to कितना, वन एट्टी। किससे, लीनियर पेयर, अगर इसकी बात करें हम लोग तो ये हो जाएगा Linear Pair Axiom से बात करें हम लोग। अब देख लो यहाँ पे हो जाएगा twelve x is equal to कितना, वन एट्टी। ठीक है, अब x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ट्वेल्व से डिवाइड कर दो, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व और ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटीन, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, फिफ्टीन। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करें किसका, पी ओ आर एंगल का, तो यहाँ पे फिफ्टीन को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा कितने से भाई, फाइव से, तो ये हो गया सेवेंटी फाइव डिग्री। और एंगल आर ओ क्यू की बात करें तो ये हो जाएगा कितना, सेवन इंटू फिफ्टीन, वन हंड्रेड फाइव। अब दोनों मिला के तो वन एट्टी बनाना ही बनाना था। अब इसकी वैल्यू आपको कितनी निकल गई, इसकी वैल्यू निकल गई आपको सेवेंटी फाइव और इसकी वैल्यू निकल गई वन हंड्रेड फाइव। अब आपको पता है ये अगर सेवेंटी फाइव है तो ये भी हो जाएगा कितना, सेवेंटी फाइव। अगर ये वन हंड्रेड फाइव है तो ये भी कितना हो जाएगा वन हंड्रेड फाइव। तो फटाफट निकाल सकते हैं S O Q, angle S O Q की वैल्यू हो जाएगी किसके इक्वल, एंगल पी ओ आर के इक्वल, एंगल पी ओ आर के इक्वल। अब वो कितना डिग्री है, सेवेंटी फाइव डिग्री। ऐसे ही हम बात करें किसका, पी ओ एस का, एंगल पी ओ एस की वैल्यू हो जाएगी किसके इक्वल, आर ओ क्यू के इक्वल, एंगल आर ओ क्यू के इक्वल। तो ये कितने डिग्री का हो जाएगा, ये वन हंड्रेड फाइव डिग्री का हो गया। समझ में आ रहा है ये, ये कौन सा एंगल हो गया, ये हो गया वर्टिकली अपोजिट एंगल। ये कौन सा हो गया, वर्टिकली अपोजिट एंगल। ठीक है, ये कौन से पेयर से हो गया, लीनियर पेयर से। यहाँ पे आपने क्या मान लिया था, लिख देना कि angle पी ओ आर को हम लोगों ने मान लिया कितना, फाइव एक्स, और एंगल आर ओ क्यू को हम लोगों ने मान लिया था सेवन एक्स। यहाँ तक समझ में आ रहे हैं? चलो अब सेकंड क्वेश्चन देख लो फटाफट। यहाँ पर क्या कर रहा है, ray O R and O T are angle bisector, लेकिन सबसे पहले कह रहा है कि रे ओ एस कहाँ पे खड़ा है, पी ओ क्यू पे। तो सबसे पहले यहाँ लिखो क्या कि रे ओ एस कहाँ पे खड़ा है, स्टैंड्स ऑन पी ओ क्यू। कौन सा रे, ओ एस। तो पहले इसको हम लोग ब्रेक करके समझते हैं। ब्रेक कर लो भाई, तो सिर्फ हम लोग को क्या खड़ा करना है, ओ और एस खड़ा करना है, किस पे, पी और क्यू पे। अब इस दोनों के एंगल का वैल्यू क्या हो जाएगा, अब आपको अगर देखना है तो पी ओ एस है ना प्लस एंगल क्यू ओ एस, इस दोनों की वैल्यू कितनी डिग्री हो जाएगी, 180 डिग्री। अब देखो यहाँ पे क्या कर रहा है कि ओ आर जो है और ओ टी जो है वो बाइसेक्ट कर रहा है किसको, angle P O S and angle S O Q को बाइसेक्ट कर रहा है। चलो बाइसेक्टर खींचे थे, थोड़ा फिगर को अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब इसको बाइसेक्ट कर रहा है, ये इसको इसके बराबर ये बना रहा है, ये इसको बाइसेक्ट अगर करता है, ये कौन सा हो गया, ये हो गया आपका टी और ये हो गया आर। अगर ये बाइसेक्ट कर रहा है तो ये अगर एक्स तो ये भी एक्स, ये अगर वाई तो ये भी वाई, ये दोनों इक्वल होगा कि नहीं होगा, पक्का। अब यहाँ पे देख लो पी ओ एस का वैल्यू कितना दिया, एक्स, तो यहाँ पे रख लो एक्स, तो इसको एक्स अगर रखते हो तो x plus angle Q O S is equal to 180 degree. तो यहीं पे अगर हम लोग बात कर ले किसका, किसकी बात कर, हमको क्या निकालना है, आर ओ टी निकालना है। क्या निकालना है, आर ओ टी। आर ओ टी कहाँ पे है, ये वाला एंगल निकालना है हम लोग, कौन सा एंगल निकालना है, ये वाला एंगल निकालना है, ठीक है। तो पी ओ एस का वैल्यू तो दिया हुआ था एक्स, तो यहां से अगर हम बात करें तो क्यू ओ एस की वैल्यू निकल जाएगी 180 माइनस एक्स। यहां तक कंफर्म हो गया भाई, ये तो वैल्यू आपको निकल गया। अब ये बाइसेक्ट कर रहा है ये पता चल गया। अब देखो नाउ आपको क्या निकालना है, एंगल आर ओ टी, जरा उसी से बातचीत करो। आर ओ टी में चाहिए क्या चीज, ये एंगल 1 चाहिए और ये एंगल 2 चाहिए। चलो तो इसको लिखेंगे आर ओ एस, इसमें चाहिए आपको एंगल आर ओ एस और इसके लिए एंगल चाहिए एस ओ टी या तो टी ओ एस, जो लिखना है लिख लो। अब देखो ये आर ओ एस जो है वो किसका आधा है भाई, याद करो ये हो गया था POS का आधा, तो इसको लिखेंगे हाफ एंगल POS और इसको लिखेंगे हाफ एंगल QOS और इसकी वैल्यू कर देते हैं पुट। अब POS को लिख देते हैं x बाई टू, ये हाफ एंगल x हो गया, और इसको लिखेंगे हाफ एंगल 180 माइनस एक्स। अब इसको आप सॉल्व कर दो तो ये हो जाएगा x by two plus ninety minus x by two. अब ये x बाई टू से x बाई टू कैंसिल हो जाएगा तो वैल्यू कितनी आ गई 90। तो भाई इसका मतलब है कि एंगल आर ओ टी की वैल्यू कितनी आ गई 90, ये कंफर्म हो गया। ठीक है, एग्जाम्पल टू समझ में आ गया सब लोग को। अब चलो एग्जाम्पल थ्री बता देते हैं फटाफट। देखो यहाँ पे ये सब देख लो। अब इस लाइन को आप यहाँ पे प्रोड्यूस कर लो, इस लाइन को थोड़ा सा बढ़ा दो यहाँ पे। मान चलो हमने यहाँ पे बढ़ा दिया कहाँ तक, टी तक बढ़ा दिया, यानी हमने यहाँ पे प्रोड्यूस कर दिया क्यू ओ टू टी। अब देख लो यहाँ पे ये वाला एंगल एंगल वन, ये वाला एंगल मान लिया हमने टू, तो ये सब मिलके कितने डिग्री का हो जाएगा 360 का। ये तो प्रूव करना है हमको, लेकिन तो हम लोग यूज कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हम लोग लेते हैं यहाँ पर क्या लिखा है, ये देख लो angle one plus angle P O Q, angle one plus angle P O Q, ये हो जाएगा कितनी डिग्री, 180 डिग्री। वैसे यहाँ पे बात करें, यहाँ पे कौन सा लाइन है, T Q is a line, क्योंकि यहाँ पर आपने टी क्यू को क्या माना है, लाइन माना है। वैसे ही यहाँ पे हो जाएगा angle two plus angle S O R plus angle R O Q. हमने बताया था ना ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल प्लस ये वाला, तीनों मिलके भी कितना हो जाएगा 180 डिग्री। ठीक है, अब इसको आप लोग क्या बोलोगे, तो आप बोलोगे सर इसको तो हम स्ट्रेट एंगल बोल सकते हैं, या तो लाइन लिखो या तो स्ट्रेट एंगल लिखो। इसको मान लो वन और इसको मान लो टू। अब दोनों को ऐड कर दो, ऐड कर दो किसको, वन और टू को। बड़ी आसान होता है ऐड करना। देखो angle one plus angle two, ये दोनों को एक साथ हमने ऐड कर दिया और जो बच गया उसको लिख लो P O Q plus angle S O R plus angle R O S, that is equal to कितना, 360 डिग्री। अब ये एंगल वन और एंगल टू को जोड़ोगे तो क्या होगा, अब ये एंगल वन और एंगल टू बन जाएगा क्या चीज, ऐसे अगर हम बात करें ऐसे, तो ये हो गया एंगल वन और ये हो गया एंगल टू, ये आपका था टी है ना, ये था पी और ये था आपका एस, यानी ये बन जाएगा क्या चीज, POS, तो इसको लिखेंगे angle POS plus angle POQ plus angle SOR plus angle, ये तो दो बार लिखा गया क्या, POQ SOR, ओके यहाँ पे देख लो क्या लिखना था, यहाँ पे एंगल 2 SOR और ROQ, सॉरी यहाँ पे लिखाएगा ROQ, यहाँ पे हो जाएगा ROQ। थोड़ा सा मैं इसको करेक्ट कर दूं जिससे आपको दिक्कत ना हो समझने में। ये हो जाएगा ROQ, ठीक है, यहाँ भी करेक्ट कर देते हैं, यहाँ पे हो जाएगा ROQ। तो यहाँ पर भी अब क्या लिखा जाएगा भाई, यहाँ पे लिखा जाएगा एंगल ROQ। तो कितने एंगल थे, 1 2 3 4, यहाँ भी हो गया 1 2 3 4, सब मिलके कितने डिग्री हो गया, 360 डिग्री कंप्लीट हो गया। ठीक है, अब हम लोग जब आगे वीडियोस में मिलेंगे तो एक्सरसाइज करेंगे हम लोग। Thank you for watching the videos. अगर अच्छा लगे तो।